हेलो बच्चों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। आप सभी कुशल से होंगे ऐसा मुझे विश्वास है। चलिए आज मैं आपको एक और कहानी सुनाती हूँ जिसका नाम है कितना शोर। शोर हम सबको अच्छा नहीं लगता ना, और उससे क्या-क्या नुकसान भी हो सकते हैं, आज हम इस कहानी में यही देखेंगे। ये कहानी आपको story weaver पर मिल जाएगी। story weaver का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। तो कहानी को पूरा ज़रूर देखना और आपको इससे क्या सबक मिलता है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। बच्चों, इस कहानी का नाम है कितना शोर, जिसको लिखा है रोहिणी नीलेकनी ने और इसके इलस्ट्रेटर यानी चित्रांकन किया है एन जी एंड उपेश ने और इसके ट्रांसलेटर हैं राजेश खर। ये प्रथम बुक्स पर है ये कहानी। ये कहानी एक ऐसे इंसान की है जो कि शोर सुन के पक चुका था। उसको चारों तरफ शोर सुनाई देता था, वह बहुत परेशान हो चुका था। फिर उसने क्या तरकीब निकाली अपने शोर को कम करने के लिए, आइए इस कहानी में यही देखेंगे। एक दिन किसान श्रृंगेरी श्रीनिवास अपनी बढ़िया गायों को लेकर पशु मेले को रवाना हुआ। उसे गांव के पास से निकलते हुए नए राजमार्ग से होकर जाना पड़ा। राजमार्ग गाड़ियों से भरा हुआ था। सभी गाड़ी चलाने वाले जोर जोर से हॉर्न बजा रहे थे। पौ पू पा पौ पू पा। गायों को यह शोर बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। वे घर की ओर पलट गईं। श्रृंगेरी श्रीनिवास किसी तरह उनको आगे नहीं ले जा पाया। उसने हाथ हिला हिलाकर चालकों से शोर न करने के लिए कहा, पर कुछ नहीं हुआ। उल्टे श्रीनिवास को देखकर उन्होंने और जोर से हॉर्न बजाए। सारा शोर उसके सिर में घुस गया और फिर वह वहीं टिक गया। उसके लिए वह दिन बहुत बुरा था। वह गायों को लेकर घर लौट आया। हम वाह, गाय गौशाला पहुंचकर खुश हुई क्योंकि उन्हें वहां शांति मिली। पर उसके सिर से वह शोर निकलने का नाम ही नहीं ले रहा था। पौ पू पा पौ पू पा, इस तरह का शोर उसके कानों में बज रहा था, मानो नौसिखिए संगीत की धुन बजाने की कोशिश कर रहे हों। शीघ्र ही दूसरी आवाज़ें भी उस शोरगुल में घुल मिल गईं। यहाँ तक कि वो आवाज़ें भी उसे बहुत ज़ोर से आने लगी जो वह रोज़ सुनता था। मेढक का टर्राना शोर बन गया। झींगरों का झीं-झीं बहुत ज़ोर से सुनाई देने लगा। श्रृंगेरी श्रीनिवास का मन शोर मचाने वाले उल्लुओं को भगाने का हो रहा था। उसे कोयलों पर भी सुबह सुबह चार बजे कू कू करने पर गुस्सा आ रहा था।
गायों पर भी जो सुबह पाँच बजे रंभाती थीं, ना जाने किसने इन मुर्गों को सबको जगाने के लिए बांग देने को कहा था, और वह शेर भी कुछ ज़्यादा ही शोर मचाता है। बस अब बहुत हुआ। बेचारा श्रृंगेरी श्रीनिवास, उसके तो कान पक गए थे शोर से। उसने शोर से बचने की बड़ी कोशिश की। अगर बच्चे ज़ोर से बात करते तो वह उनको डांटता, अगर कुकर की सीटी बजती तो वह पत्नी पर्वतम्मा को टेढ़ी नज़र से देखता। बेचारा श्रृंगेरी श्रीनिवास, उसे तो बस थोड़ी सी शांति चाहिए थी। सभी ने पूरी कोशिश की। पर्वतम्मा ने बच्चों को डांटना छोड़ दिया। बच्चे चुपचाप एक नर्म गेंद से क्रिकेट खेलने लगे। गायें अब रंभाती नहीं थीं। झींगुर और उल्लू यह गाँव छोड़कर दूसरे गाँव में बस गए। यहाँ तक कि शेर ने भी गुर्राना बंद कर दिया। फिर भी श्रृंगेरी श्रीनिवास खुश नहीं था। उसे सभी के चुप रहने की कोशिश का भी शोर सुनाई देने लगा। मैं यह जगह छोड़कर जा रहा हूँ, एक दिन सुबह उसने कहा। तो उसकी पत्नी बोली, मत जाओ, पर्वतम्मा ने कहा, तुम्हें खामोशी कहाँ मिलेगी? श्रृंगेरी श्रीनिवास ने उसे केवल घूर के देखा और गाँव से बाहर का रास्ता पकड़ा। जल्द ही वह एक नए कस्बे में पहुँचा। शोरगुल वाले उस कस्बे में उसने शोर मचाते हुए वहाँ के लोगों को देखा। एक युवक पास से गुजरा, उसके कान से कुछ तारें टंगी हुई थीं। श्रृंगेरी श्रीनिवास को टिंग टैंग टिंग टैंग की आवाज़ भी सुनाई दी। वह युवक खुश दिखाई पड़ रहा था। उसे पास से चलती ज़ोर से हॉर्न बजाती गाड़ियों से भी परेशानी नहीं हो रही थी। यह क्या है? उसने युवक से पूछा। यह मेरा हेडफोन है, कान में लगा के देखिए, युवक बोला। उसने श्रृंगेरी श्रीनिवास के कानों में उसे लगा दिया। संगीत गूंजा, टिंग टैंग टिंग टैंग, कोई हॉर्न सुनाई नहीं दिया। वाह, यही तो मैं ढूंढ रहा था, श्रीनिवास ने कहा। श्रृंगेरी श्रीनिवास ने कस्बे से एक हेडफोन खरीद लिया और उसे अपने कानों में लगा लिया। तब जाकर उसे शांति मिली। उस नए बड़े से हेडफोन को लेकर वह गाँव लौटा। उसकी पत्नी उसे देखकर खुश हुई। वह भी पत्नी को देखकर मुस्कुराया। बच्चों ने उसके नए हेडफोन पर अच्छी अच्छी धुनें सुनने में उसकी मदद की। अब जब भी कभी श्रीनिवास को शोर मचाती गाड़ियों पर या मेढकों पर गुस्सा आता तो वह तुरंत हेडफोन पहन लेता और शांति को सुनता रहता, मतलब कि अच्छा संगीत सुनता।
उधर गाँव में गायों ने फिर से रंभाना शुरू कर दिया। मेढक टर्राते हैं, टर्र टर्र और झींगुर झींझी करके अपना राग अलापते हैं। लेकिन राजमार्ग की गाड़ियाँ अब भी बहुत शोर मचाती हैं। पौ, पू, पा। यह कोई अच्छी आवाज़ है? यह कोई अच्छी आवाज़ तो नहीं है। श्रृंगेरी श्रीनिवास को फिर से गायों को मेले में लेकर जाना है। क्या उनको हेडफोन लेना चाहिए? तो बच्चों, आपने कहानी में देखा कि शोर मचाने से किसी को कितनी तकलीफ़ हो सकती है। जानवरों को भी परेशानी होती है और इंसानों को भी, इसलिए हमें शोर नहीं मचाना है। ये भी एक तरीके का प्रदूषण होता है। ज़ोर का संगीत भी सुनना एक प्रदूषण के समान है। आपको पता है, जब हम डीजे पर गाने सुनते हैं बहुत ज़ोर ज़ोर से, ये हमारे कान को भी नुकसान करता है, साथ ही वातावरण में जो ध्वनि प्रदूषण है उसको भी फैलाता है। इसलिए म्यूज़िक भी सुनना है तो आराम से सुनिए। चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट कहानी में, किसी और अच्छी कहानी में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।